आज हम लोग भगवत गीता का श्लोक नंबर चौदह और पंद्रह पर चर्चा करेंगे। उससे पहले गुरु वंदना हम लोग कर लें। ओम अज्ञान तिमिरंधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्री गुरुर्वे नमः। श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदः मह्य ददाति स्वपद स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्री गुरुओ श्रीयुतपदकमलं श्री गुरून् वैष्णवांश्च श्री रूप सागर जातं सह गण रघुनाथान्वितां तं सजीवं साद्वैतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान सह गण ललिता श्री विशाखायुतांश्च। हे कृष्ण करुणा सिंधो दीन बंधो जगत प्रिय गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय। वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वासादि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। Hare Krishna. चौदह नंबर श्लोक इस तरह है। मात्रा स्पर्शा तु कौन्तेय शीत उष्ण सुख दुख दा आग, आगम आपयिना अनित्या तान तितिक्षस्व भारत। इसका अर्थ है, हे कुंती पुत्र, सुख तथा दुख का क्षणिक उदय तथा कालक्रम में उनका अंतर्ध्यान होना सर्दी तथा गर्मी की ऋतुओं के आने जाने के समान है। हे भरतवंशी, वे इंद्रिय बोध से उत्पन्न होते हैं और मनुष्य को चाहिए कि अविचल भाव से उनको सहन कर करना सीखे।
प्रभुपाद जी तात्पर्य बताते हैं, कर्तव्य निर्वाह सुख तथा दुख के क्षणिक जाने का सहन करने का अभ्यास करना चाहिए। वैदिक वेदा आदेशानुसार मनुष्य को माघ मतलब जनवरी फरवरी के मास में प्रातः काल स्नान करना चाहिए। उस समय अत्यधिक ठंड पड़ती है, किंतु जो धार्मिक नियमों का पालन करने वाला है वह स्नान करने में तनिक भी झिझकता नहीं है। इसी प्रकार एक गृहिणी भीषण से भीषण गर्मी की ऋतु में मई जून के महीनों में भोजन पकाने में हिचकती नहीं। जलवायु संबंधी असुविधाएं होते हुए भी मनुष्य को अपना कर्तव्य निभाना होता है। इसी प्रकार युद्ध करना क्षत्रिय का धर्म है, अतः उसे अपने किसी मित्र या परिजन से भी युद्ध करना पड़े तो उसे अपने धर्म से विचलित नहीं होना चाहिए। मनुष्य को ज्ञान प्राप्त करने के लिए धर्म के विधि विधान पालन करने होते हैं, क्योंकि ज्ञान तथा भक्ति से भी से ही मनुष्य अपने आप को माया के बंधन से छुड़ा सकता है। अर्जुन को जिन दो नामों से संबोधित किया गया है वे भी महत्वपूर्ण हैं। कौन्तेय कहकर संबोधित करने से यह प्रकट होता है कि वह अपनी माता की ओर मातृकुल से संबंधित है और भारत कहने से उसके पिता की ओर पितृकुल से संबंध प्रकट होता है। दोनों ओर से उसको महान विरासत प्राप्त है। महान विरासत प्राप्त होने के फलस्वरूप कर्तव्य निर्वाह का उत्तरदायित्व आ पड़ता है। अतः अर्जुन युद्ध से विमुख नहीं हो सकता। इस श्लोक में हम देखते हैं कि भगवान अर्जुन के अर्जुन को समझाते हुए सारे जीव को समझा रहे हैं जो जीवन कैसे जिया जाए, मतलब जीवन जीने का जो मैनुअल है वो भगवान द्वारा कहा जा रहा है। वो भगवान अर्जुन को कह रहे हैं और अर्जुन के बहाने सारे जीवों को ये संदेश पहुंचा रहे हैं कि आप हम लोग के अपने जीवन का जो मैनुअल है किस तरह से जिया जाए, किन किन परिस्थितियों में हमको अपना किस तरह से अपने जीवन जीने का डिसीजन लें धार्मिक तौर पर या धर्म को की रक्षा करते हुए और जो शास्त्रानुगत विचार को रखते हुए हमको किस तरह के विचार के साथ अपना जीवन जीना चाहिए, यही भगवान इसमें समझा रहे हैं।
और ये इसमें अर्जुन के बारे में कहा गया है कि अर्जुन को भगवान दो नाम से पुकारते हैं, एक कौंतेय और एक भारत। कौंतेय से मतलब होता है जो वो कुंती के पुत्र हैं, इससे उनकी मातृकुल का की पहचान होती है। और भारत से मतलब है उनके पिताजी के कुल का, कुरुवंश का, जी ये पहचान होता है। दोनों कुल जो है बहुत बड़ा कुल है, बहुत मतलब सर्वश्रेष्ठ कुलों में से एक है, बहुत पावरफुल और बहुत बड़ा साम्राज्य का, साम्राज्य वाला ये दोनों कुल है। कुरु कुरुवंश तो जानते ही हैं, सबसे बड़ा उस समय का साम्राज्य था, और मातृकुल भी उनका बहुत स्ट्रांग था। तो उससे रिलेटेड अर्जुन आदमी है और राजवंश से इसका संबंध है, राजकुमार है। तो अर्जुन कोई मामूली आदमी नहीं है, अर्जुन बहुत बड़ा उत्तरदायित्व निभाने वाला आदमी आप कह सकते हैं। अर्जुन को बहुत बड़ा उत्तरदायित्व है, जो अपने प्रजा के पा, पालक के रूप में कहिए और धर्म की रक्षा करने वाले के रूप में उनके पास बहुत बड़ा उत्तरदायित्व है। तो भगवान उसको और अर्जुन को हम देखते हैं कि अब बहुत सा डिसीजन में वो अटक गए हैं, जो क्या करें नहीं करें, तो भगवान उनको समझा रहे हैं। भगवान कह रहे हैं अर्जुन को, तुम्हारा जो क्षत्रिय गुण, क्षत्रिय धर्म है, तुम उसको, तुमको जरूर निभाना चाहिए। और क्षत्रिय धर्म निभाने में जो कठिनाइयां आ रही है, वो कट, उस कठिनाई को तुमको धैर्यपूर्वक सहन कर, करना चाहिए और उस कठिनाई से आगे बढ़ना चाहिए। भगवान कह रहे हैं कि हे अर्जुन, ये रिलेट रिलेटिव्स वाला जो बात है, तुम जो कह रहे हो जो हमारे रिलेटिव हैं, इनका वध कैसे करें, इनसे कैसे युद्ध करें, तो ये क्षणिक भावना है, इस भावना से तुमको ऊपर उठना पड़ेगा। उसमें भग उसमें ये कह रहे हैं भगवान, एग्जाम्पल दे रहे हैं कि जैसे जीवन यापन करने में मनुष्य को सर्दी और गर्मी का एहसास होता है, तो बहुत ज़्यादा कड़क ठंड रहती है, तब भी जो धार्मिक व्यक्ति है वो वेद के अनुसार ठंडे पानी में स्नान करता है, और बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है तब भी माताएं उतनी भरी गर्मी में वो किचन में या रसोई में जाके उतना गर्मी में भी भोजन पकाती हैं, तो वो पक, भोजन पकाना नहीं छोड़ती हैं। और जो लोग धार्मिक विचारधारा के हुए स्नान करना नहीं छोड़ते हैं। आम आदमी क्या करेगा, जो बहुत ज़्यादा गर्मी है तो सोचेगा कि कौन इतना गर्मी में खाना पकाए, ऑनलाइन मंगवा लेते हैं। या बहुत आदमी सोचेगा कि इसमें स्नान क्यों करेंगे, नहीं करना चाहिए। ऐसा कर सकता है, लेकिन भगवान कहते हैं <clears throat> जो ये सर्दी गर्मी जो है ये मौसम है, और ये मौसम आज आया है और कल चला जाएगा। ये एक दो महीना का मौसम रहता है, दो तीन महीना का, और आता है जाता है। इस मौसम मौसम रूपी बाधा से से बाधित होके तुमको अपना कर्तव्य नहीं छोड़ना चाहिए। जैसे कि अगर कोई औरत इतना भीषण गर्मी में अगर खाना नहीं पकाएगी तो उसका परिवार खाएगा क्या? उसका परिवार को खाना नहीं मिलेगा। और ये समझिए कि जब खाना नहीं मिलेगा तो उसका जीवन कैसे चलेगा, वो जिंदा कैसे रहेगा। तो इतना मौसम का मार सहते हुए भी लोग कोई अपना काम छोड़ता है? नहीं छोड़ता है। कितना भी ठंड पड़े, कितनी भी गर्मी हो, कितना भी बरसात हो, लोग अपना ऑफिस जाना नहीं छोड़ता है, लोग अपना बिजनेस नहीं छोड़ता है, लोग का जो अपना अपना काम है वो करता ही रहता है। क्योंकि इस तरह से मौसम के महसूस करके, मौसम के ताप को महसूस करके लोग अपना अपना काम छोड़ते रहे तो सालों भर काम ही नहीं करेगा। दो चार दिन काम करेगा और हर हमेशा कहेगा कि हम आज ये है वो है तो ये काम नहीं करेंगे, वो काम नहीं करेंगे, तो अब तो जीवन ठप रह जाएगा, जीवन चलेगा ही नहीं। और हमको अपना जीवन भी जीना है। जीवन मनुष्य अगर कार्यरत रहेगा तब समाज परिवार चलेगा, परिवार से समाज चलेगा, समाज से देश चलेगा और देश से पूरा दुनिया चलेगा। तो इसमें <clears throat> भगवान कहते हैं कि तुमको उसी तरह अभी जो तुम सोच रहे हो जो मेरा ये संबंधी सब है इसके साथ कैसे युद्ध करेंगे, ये भावना ठीक उसी तरह है मौसम के तरह है। तो मौसम के तरह ये भावना है जो हम अभी ये काम कैसे करेंगे, लेकिन ये बहुत दिन तक ये रहने वाला नहीं है। तो तुमको इससे घबरा के अपना कर्तव्य नहीं छोड़ना चाहिए। ये जो तो अपने तुम्हारे सगे संबंधी का जो ये भावना है, इस भाव इस भावना से तुम ऊपर उठो और तुम्हारा जो कर्तव्य है, क्षत्रिय गुण जो है तुम्हारा जो कर्तव्य है वो तुमको करना चाहिए।
इसमें हम आम आदमी को भी यही शिक्षा मिलती है इससे, जो भावना में बह के मनुष्य को अपना कर्तव्य नहीं छोड़ना चाहिए। भावना में अगर मनुष्य बहते रहेगा तो भावनाएं हमेशा आते ही रहेंगी। आज ये काम हो गया तो आज ऑफिस नहीं जाएंगे, आज वो काम हो गया तो ऑफिस नहीं जाएंगे, आज ठंडा हो गया तो बहुत ठंडा लग रहा तो ऑफिस नहीं जाएंगे। कितना दिन तक आप नहीं जाइएगा ऑफिस, या अपना काम कितना दिन छोड़ के घर में बैठे रहिएगा? तो इससे तो आपको उबरना पड़ेगा। अब जो ठंडा है तो उसका प्रिकॉशन ही मेजर जो है, जैसे गर्म कपड़ा पहन के आपको ऑफिस जाना है, या बहुत गर्मी है तो उस तरह का कपड़ा पहन के आपको ऑफिस जाना है, या अपना काम करना है, बिजनेस करना है, खेती करना है, कुछ भी करना है, तो वो आप काम नहीं कीजिएगा। तो ये हमारा हो गया मैनुअल, जीवन जीने का मैनुअल। जो छोटी-छोटी जो दैहिक अनुभव है उससे ऊपर उठ के लोग अगर काम नहीं करेगा तो वो जीवन सुखी नहीं रहेगा। तो जीवन को सुखी बनाने के लिए और समाज में एक अच्छे व्यवस्था को पालन करने के लिए, अच्छे व्यवस्था स्थापित करने के लिए मनुष्य को अपने दैहिक कष्ट जो है, जो कि मौसम के तरह बदलते रहता है, या रिलेशन, रिलेटिव्स है, भाव, रिलेटिव्स के भावनाओं, जो हमारे भावना जो हमारे कर्तव्य के आगे आते हैं, जो आज कुटुंब फलना कुटुंब आ गए, फल कल फलना कुटुंब आ गए तो आज दस दिन उनके चलते ऑफिस नहीं जाएंगे, और तो इस सब से आप जब अगर उठिएगा नहीं तो आपको, तो आप काम कैसे कर पाइएगा? तो आप, आप अपना ड्यूटी नहीं कर पाइएगा, और अपना ड्यूटी आप नहीं कर पाइएगा तो आप अपने जीवन से निराश हो जाइएगा, क्योंकि बहुत सी निराशाजनक बात सब आपके साथ घटने लगेगी। आप अपना, कोई भी आदमी अपना कर्तव्य नहीं अगर निभा, निभाएगा, चाहे वो खेती करता है, बिजनेस करता है, चाहे कुछ भी करता है, नौकरी करता है, ये सब जो छोटी-छोटी भावनाओं के चलते, दैहिक भावनाओं के चलते अपना कर्तव्य से विमुख आप होइएगा तो दुनिया कैसे चलेगा? और जब ये आप इस तरह इस सब भावना में अटकिएगा तो आपको आपका बिजनेस लॉस होगा, या आपका जो ऑफिस है ऑफिस में आपके अगेंस्ट में एक्शन होगा, या कोई भी आप काम खेती करते हैं तो आप, आपका खेती का नाश होगा, या आपका उससे क्या होगा, आप नफरत का केंद्र बन जाइएगा। सबसे पहले क्या होगा, जो आ, आप जो जिस जो कार्य स्थल में है वहां आपकी आलोचना होगी तो वहां आप टेंशन पालिएगा। उसके बाद आप जब घर आइएगा तो अपना क्रोध जो है अपने घर के किसी मेंबर पर आप झाड़िएगा, तो आपका परिवार का जो सदस्य है वो सब आपके अगेंस्ट में हो जाएगा, आपसे नफरत करने लगेगा। तो चारों तरफ निगेटिव भावनाएं आपके पास आ जाएंगी, आप उनसे घिर जाइएगा। और मोटा मोटी कही कि आपकी पत्नी, आपके बच्चे और आपका जो सबसे प्रिय आदमी है, दोस्त है, या ऑफिस का जो आदमी है, कर्मचारी है, आपसे ऊपर का बॉस है, या खेती जो है आपका खेत है, वो सब आपके विरुद्ध चला जाएगा और आपका सब कुछ नाश हो जाएगा। तो इसमें भगवान कहते हैं, ये जीवन जीने का मैनुअल है। भगवान कहते हैं कि ये छोटी छोटी भावनाएं जो आते रहती हैं, इस भावना में अटक के तुमको अपना कर्तव्य नहीं छोड़ना चाहिए। ये भावना सब ऐसा है जैसे मौसम है, सर्दी आता है, गर्मी आता है, तो कोई लोग अपना काम थोड़ी छोड़ता है। उसी तरह ये रिलेशन भी तुम्हारा मौसम के तरह है, तुमको इसको इसके इस मौसम के को अनुभव करके ऐसा नहीं तुमको सोचना चाहिए हमको युद्ध नहीं करना है। तुमको अपना क्षत्रिय धर्म निभाना है, युद्ध करना है, इसी में तुम्हारी भलाई है, सबकी भलाई है, इस समाज के, परिवार का, और धर्म की रक्षा होगा और धर्म पर लोग को विश्वास जमेगा, भगवान पर लोग का विश्वास आएगा। तो तुमको ये काम करना है। और इस तरह के देहात्म देहात्मिक बुद्धि से अपना क्षत्रिय धर्म तुम नहीं निभा रहे हो, गलत बात, तो तुमको निभाना है। तो ये हो गया चौदह नंबर श्लोक में हम जितना समझे सो बता रहे हैं। पंद्रह नंबर श्लोक में भी हम इसी से रिलेटेड है लगभग, ये हम पढ़ रहे हैं। यम ही न व्यथ्यन्ति एते पुरुषम पुरुष ऋषभ सम दुख सुख धीरम सह अमृतत्वाय कल्पते। इसका अर्थ है, हे पुरुष श्रेष्ठ अर्जुन, भगवान कहते हैं हे पुरुष श्रेष्ठ अर्जुन, जो पुरुष सुख तथा दुख में विचलित नहीं होता और इन दोनों में संभाव रखता है, वह निश्चित रूप से मुक्ति के योग्य है। प्रभुपाद जी तात्पर्य समझा रहे हैं, जो व्यक्ति आत्म साक्षात्कार की उच्च अवस्था प्राप्त करने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ है और सुख तथा दुख के प्रहारों को संभाव से सह सकता है, वह निश्चय ही मृत्यु के योग्य, मुक्ति के सॉरी मुक्ति के योग्य है। वर्णाश्रम धर्म में चौथी अवस्था अर्थात संन्यास आश्रम कष्ट साध्य अवस्था है, किंतु जो अपने जीवन को सचमुच पूर्ण बनाना चाहता है वह समस्त कठिनाइयों के होते हुए भी संन्यास आश्रम अवश्य ग्रहण करता है। ये कठिनाइयां पारिवारिक संबंध विच्छेद करने तथा पत्नी और संतान से संबंध तोड़ने के कारण उत्पन्न होती है।
किंतु यदि कोई इन कठिनाइयों को सह लेता है तो उसके आत्म साक्षात्कार का पथ निष्कंटक हो जाता है। अतः अर्जुन को क्षत्रिय धर्म निर्वाह में दृढ़ रहने के लिए कहा जा रहा है। भले ही स्वजनों या अन्य प्रिय व्यक्तियों के साथ युद्ध करना कितना ही दुष्कर क्यों न हो, भगवान चैतन्य ने 24 वर्ष की अवस्था में ही संन्यास ग्रहण कर लिया तथा यद्यपि उन पर आश्रित उनकी तरुण पत्नी तथा वृद्धा माँ की देखभाल करने वाला अन्य कोई न था, तो भी उच्च आदर्श के लिए उन्होंने संन्यास ग्रहण किया और अपने कर्तव्य पालन में स्थिर बने रहे। भव बंधन से मुक्ति पाने का यही एकमात्र उपाय है। इसमें भी भगवान यही समझा रहे हैं अर्जुन को, जो अपने जीवन में किस तरह से हमको अपना जीवन का कर्तव्य निभाना चाहिए। हर काम में हर मनुष्य को क्षण प्रति क्षण हमेशा सुख और दुख का अनुभव होते रहता है। तो उस समय मनुष्य को क्या करना चाहिए? तो भगवान कहते हैं मनुष्य को सुख और दुख में समभाव रखना चाहिए। इसमें एक एग्जाम्पल हम दे सकते हैं कि <clears throat> एक राजा था, उसको वो बोला अपने मंत्री से, जो तुम हमको ये बताओ, जब हम सुखी हैं, सुख हैं, तब भी हम अच्छा भाव में रहें और दुखी हैं तब भी हम अच्छा भाव में रहें। माने सुख और दुख दोनों में हम अधिक उत्तेजना में नहीं आए, समभाव में रहें। अगर सुखी हैं तब भी हमको समभाव में रहना है, माने बहुत उत्तेजना नहीं दिखाना है, और कोई दुख आया उस समय भी बहुत हमको उत्तेजित होकर ज्यादा दुखी नहीं होना है। इसके लिए हम क्या करें? तो मंत्री ने कहा, जो भगवान ये अंगूठी, अथी राजा जी ये अंगूठी पहन लीजिए। राजा वो अंगूठी पहन लिया, तो उसमें वो देखा जो उसमें लिखा हुआ है समय बदल जाएगा।
उसमें का कहने का मतलब है, जब राजा खुशी रहता था तो अंगूठी देखता था तो उसमें आता था जो ये समय बदल जाएगा। फिर जब दुखी रहता था राजा तो उसमें अंगूठी में वही फिर देखता था अंगूठी को, तो अंगूठी में आता था ये समय बदल जाएगा। तो जब इससे संभाव का कैसे बात हुआ, जो अगर राजा बहुत सुख महसूस कर रहा है किसी बात से तो उसको अंगूठी देखता है तो वो देखता है कि उसमें लिखा है समय बदल जाएगा। जब ये देखेगा कि समय बदल जाएगा तो राजा बहुत ज्यादा उत्तेजित होकर अपना खुशी मनाने पर उसको रोक लग जाएगा, क्योंकि उसके दिमाग में आएगा कि ओ ये जो सुखी का अभी क्षण है वो बदल जाएगा, इसलिए वो थोड़ा समभाव में आ जाएगा, बहुत ज्यादा उत्तेजित नहीं होगा। और जब बहुत ज्यादा दुख में जब रहेगा तब वो जब दुख से ग्रसित होके डिस्ट्रेस में जाना चला जाएगा, जाने की अवस्था में आ जाएगा, या बहुत चिंतित हो जाएगा तो उसका मानसिक परेशानी बहुत बढ़ जाएगी, रात में नींद नहीं आ, आ रहा है, बहुत स्ट्रेस में रह रहा है, ठीक से खाना नहीं पच रहा है, बहुत चिंता में रह रहा है। उस समय भी उस अंगूठी का अगर वो देखता है तो उसमें लिखा रहता है कि समय, ये समय बदल जाएगा, तब उसके मन में संतोष आएगा जो जितना हम दुखी हैं, कल हो सकता है, परसों हो सकता है, चार दिन के बाद हो सकता है, ये समय परमानेंट नहीं रहेगा, बदल जाएगा। तो फिर वो बहुत ज्यादा दुखी नहीं रहेगा। तो इससे क्या होगा, जो उसमें संभाव रहने का प्रेरणा उसको मिलता है और आदत हो जाएगा संभाव, सम अवस्था में रहने के लिए। तो इसमें भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य का जो सर्वश्रेष्ठ कर्तव्य है वो क्या है, इसको पहले मनुष्य का निर्धारण मनुष्य को करना चाहिए। जब हम इस पृथ्वी पर आए हैं तो हम कौन हैं और हमको क्या करना चाहिए और हमको कहाँ जाना है, मेरा लक्ष्य क्या है। तो सबसे पहले हम कौन हैं, तो वो उसको ये पता लगता है कि हम तो जीव हैं, आत्मा हैं, और उसको तब पता चलता है तो कहाँ से आए हैं, तो पता चलता है कि परमात्मा से हम आए हैं, परमात्मा के यहाँ थे या गोलोक वृंदावन धाम में थे या भगवत धाम में थे, वहाँ परमात्मा है या भगवान है, उनसे हम आए हैं, उनका अंश हम हैं, उनकी, उनके गुण थोड़ा मात्रा में मेरे पास है और हम आत्मा बन के आए हैं। तो उसको ये पता चलता है हम कौन है, हमको करना क्या है और हमको कहाँ जाना है। तो आत्मा को या जीव को ये समझना चाहिए, पता लगाना चाहिए जो हमको क्या करना है जीवन में। तो आपको क्या करना है वो निर्धारण करने के लिए पहले आपको अपना लक्ष्य ढूंढना पड़ेगा, जो हम अपना जीवन में क्या करें। तो आपका जो कार्य है वो आपके लक्ष्य के अनुसार वो काम तय होता है। मान लीजिए आपको डॉक्टर बनना है तो आप इंजीनियरिंग का पढ़ाई नहीं ना बेसी पढ़िएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में आप मैथ छोड़ के बायोलॉजी नहीं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़िएगा, आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ने लगिएगा तो थोड़े आप इंजीनियर बन जाइएगा। या डॉक्टर बनना है तो आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पकड़ना पड़ेगा, या आईएएस बनना है तो जनरल स्टडीज है, या जो भी करना है, या खेती करना है तो आप आ, म, आ, क्या कहते हैं कारखाना में मजदूरी करने लगिएगा तो खेती नहीं ना होगा। तो पहले आपको देखना है कि आपको करना क्या है, उसके हिसाब से अपना आप काम को चुनना है। तब आपको पता चलता है कि हमको करना ये है, और ये पता आपको चलना चाहिए एक अच्छे वैष्णव गुरु से, जिनके पास पारंपरिक या उत्तम शास्त्र में जो लिखी हुई बातें उनका ज्ञान उन, उनके पास है, जो, जो ज्ञान कृष्ण तत्व के साथ है। तो उनसे आपको ये जानना है जो आपको इस जीवन में क्या करना है, तो वो आपको बताएंगे कि इस जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य है जो हर जीव को भगवत धाम जाना है, जाना चाहिए और भगवान की सेवा में लग जाना चाहिए। ये सबसे बड़ा उद्देश्य है। तो अब जब ये आपको समझ में आता है जो हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य खाली जीवन जीना नहीं है, या अच्छा पैसा कमाना, अच्छा ढंग से रहना, यही मेरा उद्देश्य नहीं, ये टेम्पोररी उद्देश्य है, ये खाली दैहिक सुख देता है। हमारे जीवन का अगर इस उद्देश्य को हम पकड़ेंगे तो ये सिर्फ हमारे देह को या हमारे मन को सुख देगा, और ये भी टेम्पोररी सुख देता है। ये नहीं कि हमेशा हम हर जिंदगी सुखे में रहेंगे, हमेशा आज दुख है तो कल सुख है, कल सुख है तो कल परसों दुख है। तो हमको इस सुख दुख से आगे बढ़ के हमको क्या करना चाहिए जो हम इस सुख दुख से आगे निकल जाएं, जहां के हमको सुख दुख का अनुभव नहीं हो, हम हमेशा अपने में मस्त रहें, सम अवस्था में रहें। तो आपको कहा जाएगा कि ऐसा ऐसा काम कीजिए तो आप भगवत धाम चले जाइएगा, तो वहां पर आपको खाली भगवान का सेवा करना है और कुछ नहीं करना है, सुख दुख खत्म हो जाएगा, भूख प्यास सब वहां कुछ नहीं लगता है। जब पेटे का प्रॉब्लम सॉल्व है तो कोई काम काहे कीजिएगा, तब तो खाली भगवान का सेवा करना है। तो उसको जब उसके बारे में पता चलता है तो वो चाहता है वहां जाए। तो वहां जाने का बहुत तरह का तरीका है, उसमें एक सबसे विशेष तरीका में से एक है समभाव। समभाव जब तक आप समभाव में नहीं रहिएगा तब तक आप भगवत धाम जाने की के लिए के रास्ते पर नहीं चल पाइएगा। समभाव का मतलब वही होता है जो सुख और दुख में सीमित समभाव में रहना है, ना बेसी उत्तेजित होना है और ना बेसी दुखी होना है।
तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें प्रभुपाद जी एक उपदेश दे रहे हैं जो मनुष्य को भगवत धाम जाने के लिए क्या-क्या तरीका अपनाना चाहिए। तो एक तो तरीका है जो बहुत कम एज से ही आप संन्यास ग्रहण कर लीजिए और सन्यासी बन जाइए, तो आप दुख सुख, जो भी सन्यासी बनता है वो दुख सुख संभाव करना सीख जाता है। सबसे प्रॉब्लम होता है गृहस्थ को। जो एक गृहस्थ है, जो बाल बच्चादार वाला आदमी है, उसको संभाव पकड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो उसको वैष्णव लोग कहते हैं कि ठीक है आप गृहस्थ जीवन अपनाइए, लेकिन चौथी अवस्था में आपको संन्यास ग्रहण करना चाहिए। तो संन्यास ग्रहण जब नहीं कीजिएगा, तो संन्यास ग्रहण अगर आप कर लेते हैं तो आप भगवत धाम जाने के लिए एक गृहस्थ भी आराम से भगवत धाम जा सकता है। तो संन्यास ग्रहण करने के लिए सबसे पहले तो हमारा परिवार बाधा देता है, जो हम परिवार को कैसे छोड़ेंगे। परिवार को छोड़िएगा तो आपको बहुत दुख होगा, बहुत दुख होगा तो वो दुख कैसे सहन कर पाइएगा। तो उस दुख अगर आप तब भी जाना चाहते हैं परिवार को छोड़ के, तो जो दुख है उस दुख में आपको संभाव रहना है, उस दुख को आपको बर्दाश्त करना है। इसमें धैर्य की आवश्यकता है, सहनशीलता की आवश्यकता है, तभी आप संभाव में रहिएगा। धैर्य और सहनशील जब तक नहीं बनिएगा तब तक आप संभाव में नहीं रह सकते हैं। जैसे कि आप ये कह हम एग्जाम्पल दे सकते हैं, जो महाप्रभु अपने जीवन में जब संन्यास ग्रहण के चौदह चौबीस वर्ष के अवस्था में, उस समय उनकी पत्नी एकदम तरुणी थी और उनकी माता बहुत वृद्ध थी, उनको देखने वाला कोई नहीं था, तब भी महाप्रभु क्या किए, जो संन्यास ग्रहण कर लिए। तो उनको दुख काफी हुआ। एक तो दुख हुआ अपने पत्नी को छोड़ने के, छोड़ने का, दूसरा दुख हुआ जो उनकी पत्नी और उनके माँ या कोई भी गृहस्थ का उनका रिलेटिव को दुख हो रहा है, जो वो, वो हमारा पति या हमारा बेटा हमको छोड़ के जा रहा है। एक तो दुख उसका, वो भी दुख है। तो अपना दुख और अपने माँ और पत्नी का दुख, दोनों दुख को फील कर रहे हैं महाप्रभु, दोनों दुख को महसूस कर रहे हैं। तो दोनों दुख जब को जब कोई भी अच्छा आदमी महसूस करेगा तो वो काफी दुखी हो जाएगा। एक तो दुखी होगा जो हम इसको छोड़ के जा रहे हैं, दूसरा उसके मन में दुखी होगा जो मेरी पत्नी बहुत रो रही है, माँ बहुत रो रही है, छाती फाड़ फाड़ का माँ रो रही है, जो हम मेरा वृद्धावस्था हमको कौन देखेगा, क्या देखेगा, उसको रोते हुए देख के और आप फिर दुखी हो जाइएगा।
लेकिन उस अवस्था में भगवान कहते हैं संभाव रखता है कोई, उस दुख को बर्दाश्त करता है, सहन करता है और धैर्य रखता है। जो सहन करने का मतलब है दुख को आप सहन कर लीजिए और संभाव में रहिए, और धैर्य का मतलब है जो हमको धैर्य रखना है, जो कुछ दिन तक हमारे रिलेटिव्स बहुत दुखी होंगे लेकिन हम नहीं रहेंगे तो धीरे धीरे ये अपना जीवन जीना धीरे धीरे ये लोग सीख जाएंगे। इसमें धैर्य की अवस्था आवश्यकता है। अधैर्य हो जाइएगा जो इनको क्या होगा, क्या होगा, कैसे होगा, कल बीमार पड़ जाएगी, ये होगा वो होगा, कौन देखेगा, this that, अधैर्यता ये हुआ। आपको भगवान का नाम ले, लेकर उन लोग को छोड़ देना है भगवान के भरोसे, लेकिन पूरा भरोसा होना चाहिए। तब आप देखिए कि धीरे धीरे वो रिलेटिव्स अपना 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 जीवन जीना शुरू कर देता है, उसमें लग जाता है। तो ये दुख जो है उसको सहने, सहता लोग का है, इसको सहने का एक ही बात है, जो हम किसी बहुत बड़े उद्देश्य के लिए हम अगर चले हैं तो छोटा छोटा सुख दुख है उसको हमको त्यागना पड़ेगा, तभी हम बड़ा उद्देश्य को पा सकते हैं। जैसे कोई आदमी बहुत बड़े काम पोस्ट के लिए तैयारी करता है, बहुत बड़ा एग्जाम पास करने के लिए तैयारी करता है, तो देखिएगा कि 24 घंटा में 16-17 घंटा 18 घंटा वो पढ़ाई करता है या अपना तैयारी करता है। तो उस समय वो अपने रिलेटिव सबसे भेंट नहीं करता है, सबसे एलूप हो जाता है। उस समय उसको बहुत से रिलेटिव ये भी कहने लगते हैं कि इसका घमंड बहुत बढ़ गया, एगो यही पढ़ने वाला थोड़े है जो सब किसी से बातों नहीं करता है, हम आते हैं तो खाली प्रणाम पति करके फिर घर में घुस जाता है, हमेशा अलग रहता है, खाली खाना पीना खाता है, अलग रहता है। तो वो उसको बहुत चीज सुनाएगा, या उनके माँ पिताजी को भी लगेगा कि इस तरह से रूखा व्यवहार कर रहा है। लेकिन अगर उसमें धैर्य है तो वो बात सहते सहते, वो ताना बाना सुनते सुनते धैर्य अगर उसके पास है और उस, उस कटाक्ष कमेंट और ताना बाना को सहने की शक्ति उसमें है और धैर्य है, तब वो सहने का शक्ति है तो उस, वो जो कुछ भी बोल रहे हैं वो लोग, तो उससे उसको, उसको कोई दुख नहीं होगा, रिएक्शन नहीं होगा, क्योंकि सहने का शक्ति है। और धैर्य ये है जो रिजल्ट आने दो, जब रिजल्ट आ जाएगा और उसमें वो सफल होता है तो देखिएगा सबका शिकवा शिकायत खत्म हो गया। वही रिलेटिव सब जो नफरत करता था, जो हमसे भेंट करने नहीं आ रहा है, हमसे ठीक से बात नहीं करता है, ये अच्छा आदमी नहीं है, घमंडी है, अपने को शो करता है, this that, खाली उसके निगेटिव ही बात बोल रहा है। लेकिन कल वो सफल हो गया तो वही आदमी सब सबको बोलते चलेगा, अरे वो तो मेरा रिलेशन में है, अब जाते थे ना तो आके प्रणाम पाती करके सीधे अपने काम में लग जाता था, अपना पढ़ाई में लग जाता था और इतना पढ़ता था। अरे हम तो बराबर ना जाते थे उसके यहाँ, हम तो उसका पढ़ाई का एक एक पल जानते हैं कैसे वो तैयारी किया, हमसे पूछिए ना कैसे तैयारी किया, इस तरह से किया तैयारी, उस तरह से किया, कि सबसे अलग होके किया, कितना त्याग किया, खूब बड़ाई पर बड़ाई छांट रहा है। वही आदमी, सेम आदमी। <clears throat> एक को वही रिलेशन भी वही है, खाली चेंज हो गया क्या, उसका रिजल्ट अच्छा आ गया, और तब देखिएगा वो उसे बोलने लगता है। तो इसीलिए अच्छे बहुत ऊंचे आदर्श को पाने के लिए मनुष्य को बहुत सा त्याग करना पड़ता है और बहुत धैर्य रखना पड़ता है, सहनशीलता दिखानी पड़ती है, तभी वो उच्च आदर्श पकड़ सकता है। और उच्च आदर्श अगर प्राप्त कर लिया तो अगर अध्यात्म में जाता है तो वो गोलोक वृंदावन धाम चला जाएगा, उसका टिकट उसके लिए उसका रिजर्वेशन हो जाएगा। और जब मुक्ति उसको मिल जाएगी बंधन से तो भगवत धाम जाएगा। तो समझिए भगवत धाम चला गया तो सबसे अच्छा हो गया वो, उससे अच्छा दुनिया में कुछ नहीं है, उसका जीवन सफल हो गया। ये मनुष्य जीवन में जो आया उस जीव का जीवन सफल हो गया। तो हमको इस तरह से हमको जीवन जीना है। भगवान श्री कृष्ण यही अर्जुन को समझा रहे हैं जो तुमको इसी तरह से जीवन जीना है और उच्च आदर्श प्राप्त करने के लिए तुमको युद्ध करना है। उसके बीच में अगर रिलेटिव्स आते भी हैं, अगर, अगर वो अच्छे आदमी हैं लेकिन गलत मनसा से आ रहे हैं तो उनको हटा देना है, उनका वध कर देना है। उसमें कोई कहीं कोई त्रुटि नहीं है और कहीं कोई अधर्म नहीं है, और इसमें हम भगवान होके हम तुम्हारा हंड्रेड परसेंट साथ दे रहे हैं। और अर्जुन को वही काम करना है। इससे ज्यादा हम इस पर अब नहीं बोल पा रहे हैं। जो त्रुटि है उसके लिए क्षमा प्रार्थी।
Hare Krishna. प्रभु जी ने बहुत सुंदर तरीके से समझाया कि कैसे जीवन में अगर सफलता चाहिए तो हमें धैर्य और त्याग बहुत जरूरी है। कोई भी कार्य के लिए छोटी सी चीज भी प्राप्त करने के लिए आदमी को धैर्य रखना पड़ता है। कोई आदमी दुकान ही खोलता है तो बड़े धैर्य से उसको रोज जाना पड़ता है, सुबह छह बजे जाना पड़ता है, कभी कभी खाना भी नहीं खा पाता वो दोपहर को। जब हम छोटे बच्चे थे तब देखते थे पिताजी लोग कभी कभी जब कस्टमर आते थे दोपहर को उनको खाना खाने का समय नहीं, तो बहुत बार बहुत त्याग करना पड़ता है भौतिक स्तर पे भी अगर ऊपर उठना है तो। लेकिन अगर भगवान के धाम जाना है, भगवान के पास जाना है, भगवान ताकि सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, तब तो आदमी को कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। तो धैर्य और त्याग बहुत जरूरी है। तो जब अगर मान लीजिए कोई आदमी धैर्य और त्याग करना चाह रहा है, लेकिन उसके परिवार वाले, जैसे चैतन्य महाप्रभु ने उनकी माँ को रखने वाला कोई नहीं था, तो तो फिर उस समय वो पत्नी को भी छोड़ दिया, एकदम यंग पत्नी थी और एकदम बूढ़ी माँ, कोई भी घर में कोई पिता भी नहीं है, कोई भाई भी नहीं है। तो ऐसी अवस्था में श्री चैतन्य महाप्रभु ने संन्यास लिया। तो <coughs> तो ये थोड़ा निष्ठुर नहीं लगता क्या कि चैतन्य महाप्रभु ने थोड़ा कठोर कार्य किया? तो ऐसा सुनने में थोड़ा सा खराब लगता है, तो इसको कैसे समझा जाए?
ये तो लगता ही है, सही बात है, जो लगता है निष्ठुर है ये बात। इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं, जो अगर हम बहुत खराब बीमारी से ग्रसित हैं या मान लीजिए हमारे शरीर में कोई ऐसा घाव हो गया है जो कि दवाई से ठीक नहीं हो रहा है, तो हमको कभी-कभी देखते हैं कि उस अंग को काट दिया जाता है। जैसे पैर में अगर ऐसा कुछ एक्सीडेंट हुआ जो घाव ठीक नहीं हो रहा तो पैर को कहता है काट दीजिए, क्योंकि हड्डी आपका उसमें खराबी हो गया और पूरा हड्डी को खत्म कर देगा, पूरे शरीर को धीरे धीरे वो हड्डी का जो बीमारी है फैल के खत्म कर देगा, जिसको जैसे कहते हैं बोन टीबी कहते हैं, इस तरह का। तो उसमें क्या क्या किया जाता है, हम उसको नहीं चाहते हुए भी डॉक्टर बोलता है काटने के लिए तो काटने का परमिशन हम देते हैं, नहीं चाहते हुए भी, नहीं चाहते हुए क्योंकि हम अपंग हो जाएंगे तो हम नहीं चाह रहे हैं, लेकिन हमारा जीवन बच जाएगा इसके खुशी में हम ये डिसीजन ले रहे हैं। तो ये जब काटने का बात है तो डॉक्टर जब काट रहा है उसको, तो वो तो डॉक्टर अगर माया दिखाएगा जो हम कैसे काटेंगे, इसको दर्द करेगा, ये होगा, तो वो नहीं कर पाएगा उसका इलाज, और उसके लिए उसको निष्ठुर बनना पड़ेगा डॉक्टर को, और निष्ठुर नहीं बनेगा तब तक उसका इलाज नहीं करेगा। और निष्ठुर जब हम बनेंगे या कोई डॉक्टर बनेगा तभी वो अमृत का पान कर सकता है, मतलब उसका जीवन बच सकता है। उसी तरह घर जब त्याग रहे हैं तो दो बात आती है, निष्ठुरता तो हमको दिखाना ही पड़ेगा। जो हम अभी चिरैता पी रहे हैं, जैसे अभी आपका समय आ गया है अप्रैल का महीना, इसमें चिरैता कहता है पीने के लिए, पंद्रह बीस दिन नीम खाने के लिए लोग को कहता है, तो इसमें पंद्रह दिन बीस दिन नीम खा लोगे तो भर साल आपको चर्म रोग नहीं होगा, और ये एक डेढ़ महीना चिरैता पी लीजिएगा तो आपका खून साफ हो जाएगा और बहुत सी बीमारियां आपको नहीं होगी। लेकिन जब हमारे जीभ पर ये दोनों चीज जाता है तो कितना हमको तीता लगता है, लेकिन तब भी निष्ठुर होके बहुत आदमी नाक बंद करके, बहुत आदमी आंख बंद करके दे दनादन खींच लेता है कैसा हूँ और उसको आ, किसी तरह पी लेता है।
निष्ठुरता दिखाते हुए जी के प्रति आप ये कह सकते हैं जो जीव के प्रति निष्ठुरता, क्योंकि जीव हमेशा चाहता है स्वादिष्ट और सुस्वादु चीज अनुभव करने का, उसका जीव का मन रहता है। और मन मन भी चाहता है जो अच्छा अच्छा चीज खाएं, उसका अनुभव करें। लेकिन हम निष्ठुरता अगर दिखाते हैं अपने बुद्धि के बल पे, जो नहीं हमको ये काम अभी ऐसे करना है, तभी हम फिर अच्छा लाइफ जी पाते हैं। इसीलिए उसमें निष्ठुरता तो दिखाया दिखाए ही है, अब निष्ठुरता के बिना ये काम सफल नहीं हो पाएगा। दूसरा बात है, जो कुछ चीज भगवान पर छोड़ देना चाहिए। भगवान पर अगर आपको काफी बहुत विश्वास है तभी आप इतना बड़ा कदम उठा सकते हैं। जो आदमी को भगवान पर विश्वास नहीं होगा ना, वो आदमी इतना बड़ा कदम नहीं उठाएगा, चाहे वो एक राजनेता ही क्यों नहीं। मान लीजिए आज चैतन्य महाप्रभु संन्यास हो गए तब ना, मान लीजिए कोई ऐसा नेता है, वो नेता अब बहुत महत्वाकांक्षी है, बहुत आगे निकलना चाहता है, तो देखिएगा उसका परिवार वाले से पूछिएगा तो कहेगा नेताजी, उसकी पत्नी बोलेगी, उसके बच्चे बोलेंगे, रिलेटिव्स बोलेंगे, माँ बाप बोलेंगे, ए कहाँ महीना में तो दो दिन खाली भेंट होता है, दो दो महीना नहीं भेंट होता है, वहां घूमते रहता है, कहाँ कहाँ जाते रहता है, जाते रहता है, वो जाते रहता है। लेकिन वो आदमी फिर भी क्या करता है, जब आता है तो पत्नी रोती होगी उसके सामने, आप कहाँ रहते हैं, हमको भेंट नहीं होता, बाल बच्चा रोता होगा, लेकिन तब भी वो निष्ठुर होके बहुत बड़ा नेता बनने का जो काम कर रहा है, तो यहाँ पर निष्ठुरता दिखाता है, तब वहां वो बहुत बड़ा आदमी बनता है। आप निष्ठुरता नहीं दिखाइए तब छोटके आदमी बनकर रहिए, हरदम परिवार के साथ रहिए। जैसे कुत्ता बिल्ली रहता है, कुत्ता देखिएगा कुतिया सोई हुई है, पांच गो बच्चा सट सट के सोया रहता है, तो उतना ही वही कुकुर बिलाई वाला आपका जीवन रहेगा। लेकिन बहुत अच्छा जीवन के लिए, जीवन लक्ष्य प्राप्त करने के लिए आपको तो निष्ठुर होना ही पड़ेगा और भगवान पर विश्वास करना पड़ेगा। वो राजनेता भी भगवान पर विश्वास कर रहा है, जो हम इन लोग को छोड़ के जा रहे हैं, जो होगा सो होगा, भगवान देख लेंगे, और वो काम करता है। उसी तरह एक सन्यासी को भी अपना पत्नी को, अपनी माँ को अगर छोड़ रहा है तो वो भगवान पर विश्वास करता है, और भगवान पर इतना विश्वास करता है जो उसके सामने बहुत सी ये भी बात आती है, पत्नी का इज्जत का क्या होगा, माँ का बीमारी का क्या होगा, इतना सो, सोचता है। और वो सोचता है जो भगवान देख लेंगे, हम भगवान के काम के लिए जा रहे हैं, अब भगवान के भरोसे हैं। इतना विश्वास कर, भगवान पर विश्वास करके जब जाता है तो निष्ठुर जरूर लगता है, लेकिन वो करना जरूरी है, तब ये वो आगे बढ़ेगा। लौकिकता में तो हम कहेंगे बहुत निष्ठुर है, लेकिन वो निष्ठुरतापन दिखाना पड़ेगा उसको।
Hare Krishna. तो कुछ आदमी के फायदे के लिए, उसने समाज के फायदे के लिए कुछ लोग का नुकसान करना पड़ेगा।
हाँ।
<laughs> एक्चुअली में ऐसा नहीं होता। एक्चुअली में जो भगवान
एक्चुअली तो देखिए, वो तो अगर जिसका नुकसान जो समझ रहा है कि मेरा नुकसान हो रहा है, फिर उसके सोच पर डिपेंड करता है। अगर <laughs> उसका सोच सीमित है, भौतिक है, तब तो वो लगेगा कि मेरे हस्बैंड मेरे साथ में रहते हैं, दूसरे का भलाई करते हैं, अब मेरा नुकसान हो रहा है। लेकिन उस आर्ट उसकी, उसके डिपेंडेंस, डिपेंडेंट का सोच अगर थोड़ा विस्तृत होगा तो वो ये कहेगा जो ठीक है, हमारे, हमको सुख नहीं मिल रहा है इनसे, लेकिन इतना बड़ा, इतनी बड़ी जनता को इनसे सुख मिल रहा है, यही सुख मेरे सुख से बढ़ के है। तो ये सोचेगा तो वो भी सुखी हो जाएगा। अगर उस तरह से नहीं सोचेगा तो हमेशा दुखी रहेगा, स्वार्थी रहेगा तो हमेशा दुखी रहेगा।
इतना बड़ा सोच होना बहुत मुश्किल है। <laughs> लेकिन एक्चुअली में क्या होता है, जब आप भगवान के लिए कुछ करते हैं, भगवान पे विश्वास रख के, तो कभी कुछ नुकसान नहीं होता, किसी को नुकसान नहीं होगा। एक्चुअली में जब आदमी भगवान के लिए कोई चीज का त्याग करता है, मान लीजिए कोई मिलिट्री ज्वाइन करता है और उसके लिए अपने पति पत्नी बच्चों का त्याग करता है, तो मिलिट्री वाले उसको और ज्यादा फैसिलिटी देते हैं क्योंकि वो मिलिट्री की सेवा कर रहा है। वैसे ही भगवान के लिए कोई कुछ कार्य करता है, मान लीजिए आप भगवान के लिए अपने पत्नी की ख्याल नहीं कर पाए, तो भगवान फिर आपकी पत्नी का ख्याल करते हैं कि अरे मेरा सेवा, जैसे मान लीजिए कोई आपके दुकान में स्टाफ है, तो स्टाफ आपके लिए बेचारा खाना नहीं खा रहा है, अपना परिवार का ध्यान नहीं दे पाया, उतना व्यस्त है, जो आप बोल रहे कर रहा है, तो फिर आप उसका परिवार के लिए व्यवस्था कर देंगे, भाई ये तो बेचारा मेरा सेवा में व्यस्त है दिन रात, हम इसको भेज दिए पटना, बेचारा पटना चला गया, तो इसको जो जरूरत है हम देख लेंगे। तो वैसे ही जब कोई आदमी भगवान की सेवा करता है तो उसके परिवार वालों की जो आ, सेवा है स्वयं भगवान करने लगते हैं। इसलिए और दूसरा है कि उसको भगवान बोलते हैं कोई अगर मेरी सेवा में संलग्न है, कोई शुद्ध भक्त हो गया, तो उसके इक्कीस पीढ़ियों का मैं उद्धार कर देता हूँ। तो उससे जब वो भगवान की सेवा कर रहा है तो इक्कीस पीढ़ियों का उद्धार हो जाता है। और प्लस भौतिक स्तर पे ही भगवान, देखिए भौतिक स्तर पे तो कोई कुछ नहीं कर सकता है किसी के लिए, जिसके जो कर्म में लिखा वही हो। मान लीजिए किसी के कर्म में लिखा है कोई स्त्री के या कोई कोई भी आदमी के कि उसको कष्ट सहना है, तो बेटा रहे नहीं रहे कष्ट तो सहेगा ही, लेकिन अगर मान लीजिए कोई सेवा में लग गया तो भगवान उसके जीवन में कर्म बदल के उसको और अच्छा करते हैं। इसलिए भगवान की सेवा करने में देखने में लगे निष्ठुरता है, लेकिन एक्चुअली में भगवान स्वयं चूंकि घुस जाते हैं और वो मदद कर देते हैं, तो उसके परिवार वालों को भी नुकसान नहीं होता है। इसीलिए भगवान के लिए किया हुआ कोई कार्य उसमें कुछ भी दोष नहीं।
वो उससे फायदा ही फायदा है। जो आदमी भगवान के लिए त्याग किया उसको भी फायदा है, <coughs> जो भगवान के कारण और किसी का त्याग करवाया उसका भी सबका फायदा है। इसलिए भगवान की सेवा ऐसी अद्भुत चीज है जो देखने में उस समय समझ में नहीं आए हमें, अलग बात है, लेकिन भगवान की सेवा की जाने पर वो उसमें कोई गलती, मतलब कुछ भी त्रुटि भगवान छोड़ते नहीं। बहुत अच्छा तरीके से आपने समझाया। Hare Krishna. श्री प्रभुपाद की।
Hare Krishna.